हमारे चैनल धर्म ध्वजा के द्वारा आज आपको की केसर की जानकारी दी जा रही है। केसर पूजा में भी इस्तेमाल होता है और छोटे बच्चों की सेहत में भी इस्तेमाल होता है, लेकिन आप नहीं जानते होंगे कि केसर के करे हुए उपाय आपके जीवन में बदलाव ला सकते हैं। तो मैं आचार्य विनोद श्रीमाली जी आज आपको केसर के उपाय बताने जा रहा हूँ। कृपया इन उपायों को आजमा कर अपने जीवन में खुशियाँ लेकर आए और हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी आपको पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सुनिए दाम्पत्य जीवन में खुशियों के लिए केसर का ऐसे करें प्रयोग। अगर आपके दाम्पत्य जीवन में किसी तरह का तनाव रहता है या कलहपूर्ण स्थितियों का सामना करना पड़ रहा हो तो अपने माथे, दिल और नाभि पर केसर का तिलक लगाएं और केसर मिश्रित दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा लगातार करने पर 2 से 3 महीने के अंदर प्रभाव दिखना शुरू हो जाता है, ऐसी मान्यता है। लक्ष्मी पूजन से पहले मीठे दही में केसर मिलाकर खाने से आश्चर्यजनक लाभ प्राप्त होते हैं। कुंडली में बृहस्पति अशुभ चल रहा हो तो हर रोज नियम से केसर का तिलक मस्तक के सेंटर में, हृदय के मध्य और नाभि पर लगाएं। दूध में केसर मिलाकर पीने से स्मरण शक्ति और पौरुष शक्ति में वृद्धि होती है। चने की दाल और केसर श्री हरि विष्णु के मंदिर अथवा केले के पेड़ पर बृहस्पतिवार को रखाएं। ध्यान रहे, पीछे मुड़कर नहीं देखें। इस उपाय से अभाग्य का नाश होता है। केसर का इस्तेमाल हम किसी और तरह से कर सकते हैं। केसर का इस्तेमाल केसर दूध, केसर वाले चावल, ठंडई से लेकर मसाले तक में केसर का विभिन्न रूपों में प्रयोग किया जाता है। केसर वाली खीरनी गुरुवार को खुद खाएं और किसी गुरुवार को खिलाएं तो बृहस्पति सकारात्मक फल देता है। इसकी थोड़ी सी मात्रा किसी भी डिश को खुशबूदार बना देती है। ध्यान रहे, ज्यादा मात्रा में लेने पर दिमाग भारी हो जाता है और नींद आने लगती है। केसर का उपयोग धार्मिक कार्यों में भी किया जाता है। बृहस्पतिवार के दिन केसर का तिलक करें। केसर दूध या केसर वाली खीरनी, छोटे चावल वाली खीर दान करें। यदि किसी गुरुवार को सेवन करने को दें तो इससे बृहस्पति सकारात्मक फल देता है। पंडित।